स्वागत है आपका अपने YouTube channel N के क्लासेस पर। दोस्तों आज इस वीडियो में विषय गणित का 2024 का पेपर दिखाने वाला हूं, जो आपका पेपर होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं कक्षा दसवीं का, जी हाँ दोस्तों कक्षा दसवीं का मैं पूरा का पूरा प्रश्न पत्र आपको दिखाऊंगा। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को पूरे मन से पूरे दिल से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो विषय गणित का आपका पेपर होने वाला है, टोटल क्वेश्चन आपसे तेईस पूछा जाएगा, पेज उसमें आठ रहेगा। और टाइम की बात करें दोस्तों तो आपको टाइम तीन घंटा दिया जाएगा। और जो नंबर की बात करें पूर्णांक की तो पचहत्तर पूर्णांक का आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ सबसे पहले आपको जब पेपर मिलेगा तो निर्देश पढ़ना। यहाँ पे देखिए सभी प्रश्न अनिवार्य है। प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न हैं, यानी हर एक क्वेश्चन का एक नंबर। प्रश्न क्रमांक छः से तेईस में आंतरित विकल्प दिए गए हैं। छः से तेईस यानी दोस्तों की अथवा सहित क्वेश्चन आपको मिलेगा छः से तेईस नंबर तक। तो यहाँ पे अगर पहले क्वेश्चन की बात करें, गणित आपका कक्षा दसवीं का पेपर है, सही विकल्प का चयन कीजिए। H C F, H C F का फुल फॉर्म होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर दोस्तों, यानी कि महत्तम समापवर्तक। इक्यानवे और इक्कीस का महत्तम समापवर्तक क्या होगा दोस्तों? सात होगा। क्या होगा? सात होगा। जैसे दूसरा है समीकरण का x plus two y plus पाँच बराबर जीरो और माइनस तीन एक्स माइनस छः वाई प्लस एक बराबर जीरो का हल होगा। तो दोस्तों इसको आपको हल करना है। अगर ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के रूप में तो ये समीकरण का अद्वितीय हल होगा। इस तरह से आपको पूरा हल कर लेना है। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों द्विघात बहुपद, यानी कि आपका द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के शून्यकों का योगफल होगा। योगफल होता है दोस्तों अल्फा प्लस बीटा जो आप पढ़ते हैं, योगफल होगा माइनस बी बटे ए, तो माइनस बी बटे ए ये सी नंबर आपका सही होगा। और गुणनफल हो जाता है सी बटे ए, तो आपका माइनस बी बटे ए इसमें सही है। फिर है दोस्तों यहाँ पे समीकरण, वीडियो बड़ा भी हो रहा, फटाफट क्वेश्चन देख लीजिए। द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस चार बराबर जीरो विविक्तर का मान है। विविक्तर का मान दोस्तों सूत्र होता है डी बराबर B square minus four A C, इसमें आप मान रख लीजिए, आंसर आ जाएगा B square minus four A C. फिर अगर पांचवें क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ वृत्त के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या होती है। छठवां क्वेश्चन है, बिंदु जीरो पाँच एवं माइनस पाँच कामा जीरो के बीच की दूरी है। आप इनका आंसर बताइए, नहीं बनता है तो आपका मैं सीधा आंसर शीट अपलोड कर दूंगा, क्योंकि अगर एक ही वीडियो में मैं आपको बताऊं तो वीडियो बड़ा हो जाएगा।
यहाँ से देख लीजिए इंग्लिश से दिया है, फिर यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन है रिक्त स्थान देखना है, तो रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए दोस्तों। जो है यहाँ पे पहला क्वेश्चन, त्रिघात बहुपद के शून्यक होंगे। जिस बहुपद की जितनी घात होती है उसका उतना ही शून्यक होता है, तो इसका आंसर तीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर तीन हो जाएगा। और श्रीधराचार्य ने एक सूत्र का प्रतिपादन किया जिसे अब के रूप से श्रीधराचार्य के सूत्र का, यानी कि माइनस बी यक्स बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a होता है। तीसरा क्वेश्चन देख लीजिए, चौथा और पांचवा नंबर, एक निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है दोस्तों? एक होती है, आप पहले ही पढ़ चुके हैं। त्रिभुज यानी त्रिज्या आर वाले वृत्त का क्षेत्रफल होता है pi r square, pi r square, ये आपका क्षेत्रफल हो जाएगा। इसी के तरह अगला क्वेश्चन देख लीजिए, तो आपका तीसरा क्वेश्चन आ जाएगा सही जोड़ी। जो आपका जो तीसरा क्वेश्चन है sine square A plus cos square का मान दोस्तों एक हो जाता है। इस तरह से आपको जोड़ी बनाना है। फटाफट आप पहले इस वीडियो में क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगर आंसर आपसे बनता है तो ठीक है, नहीं तो आंसर शीट अपलोड हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चौथा क्वेश्चन है, प्रत्येक का एक शब्द यानी एक वाक्य में उत्तर देना है। शून्यकों की संख्या, तो दोस्तों सबसे सरल बात यहाँ पे बता दें कि शून्यकों की संख्या जो निकाला जाता है तो आपको ये ध्यान देना कि ये लाइन कितने जगह प्रतिच्छेद करता है, एक दो तीन चार, तो इसमें शून्यकों की संख्या क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। इस तरह से इन क्वेश्चन को हल करना है। और चौथा क्वेश्चन एक वाक्य में उत्तर देना, देख लीजिए ये पूरा क्वेश्चन मैं एक ही आपको एक ही फ्रंट पेज पर दिखाई दे रहा हूँ। ये स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन देख लीजिएगा, निम्नलिखित के सत्य सत्य लिखना है। पांचवा क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें भी छह क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, यानी हर एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, यानी कि ये भी क्वेश्चन कितने नंबर का हो गया दोस्तों, छः नंबर का। इस तरह से पांचवा क्वेश्चन हो गया। छठवां क्वेश्चन यहाँ से अगले वीडियो में दिखा दूंगा क्योंकि वीडियो बड़ा हो रहा है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। आंसर शीट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद कुछ समय बाद आपको इसका आंसर शीट भी मिल जाएगा यूट्यूब पर। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी मिलेंगे दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।